आप सबका स्वागत करता हूं अपनी ऑनलाइन टीचिंग क्लासेस में। आज मैं 12वीं क्लास के स्टूडेंट्स के लिए, क्लास 12 के स्टूडेंट्स के लिए उनका lesson the enemy written by Pearl S Buck लेके आया हूं और ये बुक विस्टास से है। चलते हैं आगे। She is Pearl S Buck. इनके बारे में मैंने डिटेल में आपको फर्स्ट वीडियो लेक्चर में बताया था। ये Pearl S Buck हैं और इनका जन्म 26 जून 1892 को हुआ था यूएस में और 6 मार्च 1973 डेनबी वर्मोंट यूएस में इनका देहांत हुआ था। आगे बढ़ते हैं। This is video lecture 2, the enemy by Pearl S Buck. Video lecture 2 है ये। Let's recall the end of the video lecture 1. Video lecture 1 जहां हमने समाप्त किया था। Let's go there. Sadao had often told Hannah how nearly he had not gone to Professor Harley's house that night. Hannah को Dr. Sadao बता रहे हैं कि वो प्रोफेसर हार्ले के घर में ना जाते। The rooms were so small, क्योंकि रूम्स बहुत छोटे थे। The food was so bad, भोजन अच्छा नहीं था, अच्छी क्वालिटी का नहीं था। The professor's wife was so voluble, और तीसरी बात ये थी कि प्रोफेसर की पत्नी जो थी वो अधिक ऊंचा बोलती थी, शोर ज़्यादा होता था घर में उसमें। But he had gone and there he had found Hannah, परंतु उसे जाना पड़ा, वो गया वहाँ पे क्योंकि वहाँ पे हना थी। ए न्यू स्टूडेंट, एक नई स्टूडेंट आई थी कोचिंग क्लासेस में। And had felt he would love her if it were at all possible. अगर संभव हुआ, अगर कंडीशंस पूरी हुई जो फादर ने रखी कंडीशंस है, तो हना से वो प्यार भी करेगा। ये उसके दिल में ये बात आई Dr. Sadao के। Now he felt her hand on his arm and was aware of the pleasure it gave him. Now he felt her hand on his arm. उसने अपना हाथ हना ने उसके कंधे पे रखा हुआ था और उस हाथ की गर्माइश वो अपनी बाजू पे महसूस कर रहा था और उसकी जो एक खुशी होती है वो महसूस कर रहा था। And he was aware, वह सचेत था, he was aware of that pleasure, जो खुशी उसे मिल रही थी। Even though they had been married years enough, और यद्यपि उनकी शादी को हुए कई वर्ष हो चुके थे, उनके पास दो बच्चे भी थे, to have the two children, for they had not married heedlessly, sorry, Heedlessly, without thinking, without caring, बिना सोचे समझे उन्होंने शादी नहीं की थी। वो प्यार आज तक जीवित था, जिंदा था उनके दिल में। और now they had finished their work at school and had come home to Japan. जो स्कूलिंग थी, जो शिक्षा लेनी थी उनको, वो फिनिश करके वो जापान में आ गए अब। And when his father had seen her, the marriage had been arranged in the Japanese way. और जब पिताजी ने डॉक्टर सदाव के हना को देखा तो उन्होंने शादी के लिए हाँ कर दी। सारी बातें जो देखना चाहते थे वो मिल गई उनको, और अरेंज्ड मैरिज में उस लव स्टोरी को बदल दिया। Although Sadao and Hana had talked everything over beforehand, यद्यपि उन्होंने जो भी बातें करनी थी सारी कर चुके थे वो, परंतु पिताजी ने वो अरेंज्ड मैरिज में बदली। They were perfectly happy, बहुत खुश थे वो, कंप्लीट रूप से खुशी थी उन्हें। She laid her cheek against his arm. It was at this moment, और वो वहाँ खड़े, बीच पे खड़े हैं और देख रहे हैं सामने धुंध आ रही है, धुंध फैलती जा रही है, राइट। पास्ट में स्टोरी चली गई है, पास्ट की बातें चल रही हैं, परंतु खड़े वहां हैं। और was at this moment that both of them saw something black come out of the mist. और तभी ऐसा हुआ कि उन्हें उस धुंध में से कुछ एक ब्लैक फिगर, एक आकृति सी निकलती हुई दिखाई दी, right. That both of them saw something black come out of the mist. जो धुंध चारों तरफ घेरे हुए थी आइलैंड को, इधर उधर फैलती जा रही थी, तो उसमें से एक फिगर निकलता हुआ है। It was a man, और आदमी जैसा फिगर था वो। He was flung up out of the ocean. Flung, वह फेंका गया था किसी लहर ने, किसी जबरदस्त लहर ने, पावरफुल लहर ने उसे किनारे पे फेंक दिया था। Flung means thrown. It seemed, ऐसा लग रहा था, to his feet by a breaker, और वो खड़ा हो गया था। ब्रेकर एक पावरफुल लहर आई होगी, उसने उसको एकदम उछाल दिया। He staggered a few steps, ऐसा लग रहा था बहुत कमजोर था, चला नहीं जा रहा था, टांगे कांप रही थी उसकी, स्टैगर कर रहा था। Stagger means to walk with difficulty, to move with difficulty, मुश्किल से चलना, टांगे लड़खड़ा रही हूँ जब। His body outlined against the mist, और धुंध में उसकी बॉडी की आउटलाइन क्लियर नजर आ रही थी, जैसे फिगर में दिखा रहा हूं मैं, ये आउटलाइन बिल्कुल दिख रही थी।
His arms above his head, उसकी एक बाजू उसके सिर के ऊपर थी। Then the curled mist hid him again, फिर वो घुमावदार ऐसे वो हवा में घूमते हुए जो धुंध के बादल होते हैं उन्होंने फिर उसको छुपा लिया। Hid him again. हना एकदम चीख चीख के बोले, who is that, ये कौन है? She dropped Sadao's arm, उसकी बाजू छोड़ दी उसने, ड्रॉप कर दी। And they both lean over the railing, और रेलिंग लगी हुई थी घर के आगे जहाँ बीच शुरू होता होगा रेलिंग थी, ऐसे वो झुक के देखने लगे रेलिंग पे सपोर्ट लेके, लीन मीन झुकना, of the veranda. Now they saw him again, अब दोबारा फिर पुनः फिर उसका फिगर नजर आया। The man was on his hands and knees crawling, अब वो व्यक्ति क्रॉल कर रहा था, अपने घुटनों के बल और हाथों के बल चल रहा था, जैसे रेंग के चलते हैं। Then they saw him fall on his face, और फिर वो एकदम गिरा, चेहरा उसका एकदम धंसा रेत में और वो लेट गया। A fisherman perhaps, Sadao said. Sadao ने कहा शायद कोई फिशरमैन है, कोई मछुआरा है, कोई मछुआरा जैसे होते हैं। वाश फ्रॉम his boat, किश्ती तूफान में फंस गई होगी, लहरों में फंस गई होगी, उसमें से वो गिर गया होगा और थका हुआ है और कमजोर हालत में है। He ran quickly down the steps and behind him, और डॉक्टर सदाओ एकदम भागा वहां से और पीछे पीछे हना केम, हना पीछे पीछे आ। A mile or two away on either side there were fishing villages, एक या दो मील की दूरी पे फिशिंग विलेजेस थे जहाँ पे ये फिशरमैन रहते थे। But here was only the bare and lonely coast, परंतु यहाँ सुनसान समुद्र का किनारा था, कोस्ट डेंजरस विद रॉक्स, चट्टानें थी, तीखी चट्टानें थी, खतरनाक जैसे ये दिखाई दे रही हैं। The surf beyond the beach was spiked with rocks, और उस बीच से दूर जो ये लहरें उठ रही थी, ये समुद्र था, जो झाग दिखाई दे रहा था सर्फ, तो काफ़ी ये पॉइंटेड रॉक्स का बना हुआ था। इन पे जैसे लहरें टकराती हैं किसी चीज़ को, वो टूट फूट जाती है। और यही हाल शायद उसका हुआ था जो व्यक्ति उन्होंने देखा, लहरों ने उसे चट्टान पे टकरा टकरा के उसे जख्मी किया हुआ था। Somehow the man had managed to come through them, और उन चट्टानों के बीच में से जैसे तैसे, somehow जैसे तैसे उस आदमी ने, उस व्यक्ति ने मैनेज कर लिया था, वो निकल आया था वहां से। He must be badly torn, और बुरी तरह से उसके कपड़े फटे हुए होंगे लहरों में, चट्टानों से टकरा टकरा के। They saw when they came toward him that indeed was so, और जब उसके करीब पहुंचे उसके पास पहुंचे तो वाकई ऐसा था, उसके कपड़े फटे हुए थे। The sand on one side of him had already a stain of red soaking through. जहां लेटा हुआ था एकदम बेहोश टाइप हो गया होगा, वो अनकॉन्शियस हो गया होगा या कमजोर इतना था, तो रेत में खून सोकिंग किया हुआ था उसने, रेत में जज़ब हो गया था खून, ब्लीडिंग हो रही होगी उसकी, तो वो रेत में भी उसका लाल रंग दिखाई दे रहा था। He is wounded, Sadao exclaimed. और सदाव ने एकदम कहा ये तो जख्मी है, जिसमें भावनाएं होती हैं, एक्सक्लेम वर्ड यूज होता है। He made haste to the man, और तेजी से आदमी की तरफ वो लपका। Who lay motionless, जो कि बिल्कुल मोशनलेस स्थिर पड़ा हुआ था, लेटा हुआ था। His face in the sand, और उसका चेहरा सैंड में, रेत में धंसा हुआ था। An old cap stuck to his head soaked with sea water, और समुद्र के गीले जो पानी होता है उसमें गीली हुई सोक, उसमें पानी जज़ब था कैप में, और वो उसके सिर पे चिपकी हुई थी, जैसे अटक सी जाती है, चिपकी हुई थी, स्टक थी। He was in wet rags of garments, कपड़े जो थे बिल्कुल गीले थे और चीथड़े हो रहे थे उनके, रैग्स टाइप थे, बिल्कुल वोर्न आउट और फटे हुए। Sadao स्टॉप्ड, सदाव थोड़ा ठिठका वहाँ। Hana at his side, Hana side पे, and turn the man's head, और उसको उसके सिर को थोड़ा टर्न किया क्योंकि वो रेत में धंसा हुआ था। They saw the face, और चेहरे को देखा। A white man, Hana whispered, whispered दबी आवाज में कहा उसने, ये तो गोरा आदमी है। Yes, it was a white man, ये white man था। The wet cap fell away and there was his wet yellow hair, और कैप उतर गई चेहरे उसके सिर से और पीले पीले बाल गोल्डन कलर के दिखाई देने लगे, लंबे बाल थे। As though for many weeks it had not been cut, जैसे कि कई सप्ताहों से वो काटे नहीं गए थे, मतलब ट्रिमिंग नहीं हुई थी इनकी। And upon his young and tortured face was a rough yellow beard, और उसका नौजवान चेहरा लग रहा था जैसे वो टॉर्चर किया गया था, उस पर टॉर्चर के निशान दिख रहे थे, तो उस पर येलो गोल्डन कलर की दाढ़ी भी दिख रही थी। He was unconscious and knew nothing that they did for him. बेहोश था उस वक्त वो, और उसे बिल्कुल इस बात का ज्ञान नहीं था, कोई इल्म नहीं था कि उसके साथ क्या किया जा रहा है, कौन उसकी मदद कर रहा है। Now Sadao remembered the wound and with his expert finger, अब उसे अचानक याद आया कि जख्म हो रहा होगा इसका, तो फटाफट डॉक्टर है, एक्सपर्ट फिंगर्स हैं उसके, फटाफट टटोल लेती है और उसकी जो एक्सपर्ट फिंगर्स हैं वो चलने लगी। He began to search for it, देखने टटोलने लगा कि जख्म कहाँ है।
Blood flowed freshly at his touch, और जैसे ही वो छुआ जख्म को, जहां हाथ टच हुआ तो फ्रेश ब्लड और बहने लगा, ताज़ा खून वहां से आने लगा, रक्त बहने लगा। On the right side of his lower back, right side पे जो लोअर बैक होती है, पीछे की बैक होती है, Sadao saw that a gun wound had been reopened, कि गन गोली का घाव था, गोली ने घाव किया था, गन चली होगी तो शॉट लगा था उसके और वो दोबारा खुल गया। उस वक्त थोड़ा सा बंद हो गया था वो। The flesh was blackened with powder, और फ्लैश जो था वो मांस वहाँ काला हो चुका था पाउडर से। Sometime not many days ago the man had been shot and had not been tended. ऐसा लग रहा था कि कुछ दिनों पहले उस पर गोली दागी गई थी और उसकी केयर नहीं की गई थी, कोई उस पर मरहम पट्टी जैसे होती है, फर्स्ट एड वगैरह कुछ नहीं किया गया था, पाउडर ही लगा हुआ था। और it was bad chance that the rock had struck the wound, और ये बदकिस्मती थी उसकी कि चट्टान ने और उसे खोल दिया था, उससे टकराया, लहरों ने टकरा दिया उसे। और oh how he is bleeding, और हना एकदम फिर दबी आवाज में कहती कितना खून बह रहा है इसका। Hannah whispered again in a solemn voice, गंभीर सीरियस वॉइस में वो कहा उसने। The mist screened them now completely at this time of day. शाम का वक्त था, धुंध बढ़ती जा रही थी, तो मिस्ट ने स्क्रीन कर दिया था, जैसे पर्दा कर दिया हो, वो दिखाई नहीं दे रहे थे किसी दूसरे आदमी को। उनके बीच में और आदमी के बीच में और लोगों के बीच में जो दूर दराज पे रहते होंगे तो उन्हें कुछ नहीं नजर आ रहा होगा, बीच में एकदम शीट लगा दी धुंध की ईश्वर ने। And at this time of day no one came by, और इस वक्त ठंड है, कोई निकलता भी नहीं है घर से बाहर। The fisherman had gone home, और फिशरमैन अपने अपने काम निपटा के घर चले गए थे। Even the chance beach combers, और जो बीच कॉम्बर्स होते हैं, ये बीच कॉम्बर्स, बीच ये लॉन्ग साउंड है, ये की ये फोनेटिक सिंबल्स हैं, ये प्रोनाउंसिएशन दे रखी है इसकी। तो बीच कॉम्बर्स क्या होते हैं, जो बीच पे घूमते घूमते कोई वस्तु पड़ी हो, किसी ने फेंक दी हो, उपयोगी उनके बेचने के लायक हो, वो उठाने वाले होते हैं beach combers. Would have considered the day at the end, और उन्होंने वो भी नहीं आ रहे होंगे क्योंकि उन्होंने सोच लिया कि शाम होगी, अब क्या करना है जाके।
What shall we do with this man, Sadao muttered. Sadao ने लो वॉइस में कहा, मटरिंग लो वॉइस में बोला जाता है। सदाव कहते हैं इस आदमी का क्या किया जाए, अब क्या करें इसका आदमी का। But his trained hand seemed of their own will to be doing what they could to staunch the fearful bleeding. परंतु उसके डॉक्टर के ट्रेंड हाथ थे, वो कर रहे थे अपने आप, ऑटोमेटिकली उन्हें सूझ रहा था कि क्या किया जाए। तो उसके जो ब्लीडिंग हो रही थी उसको स्टॉन्च करने के लिए, रक्त के बहाव को, रक्त को जमाने के लिए, रोकने के लिए, स्टॉन्च करना रोकना, ये ओल्ड स्पेलिंग है, ये चलते हैं। फियरफुल ब्लीडिंग हो रही थी, भयानक ब्लीडिंग थी, उसको रोकने के लिए उसके हाथ कुछ कर रहे थे। क्या किया उन्होंने? He packed the wound with the sea moss. Sea moss आसपास से ली उसने, जो उल्ली वगैरह या प्लांट्स होते हैं, वीड्स, वो लिए उसने। स्ट्यूड the sea बीच, जो सी बीच पे उगे हुए होते हैं। The man moaned with pain in stupor. आदमी बेहोश था, अपने स्ट्यूपर की हालत में, स्टांस की हालत में, जैसे बेहोशी की हालत होती है, डेज्ड होता है आदमी, जैसे बुखार टेम्परेचर हाई हो तब आदमी बोलता है इस तरह, तो अपने ही वो उसमें बोल रहा था वो बेहोशी में। और but he did not awaken, परंतु वो जागा नहीं है, होश में नहीं आया, बोले जा कुछ कराह रहा था वो पीड़ा में, जैसे मौन करना, पीड़ा में कराना। The best thing that we could do would be to put him back in the sea. Sadao ने कहा कि सबसे अच्छी बात तो हम ये कर सकते हैं कि इसको समुद्र में ही रहने दिए, डाल दिया जाए। To put him back in the sea, इसके हाल में ही छोड़ दिया जाए। Sadao said, answering himself, अपने आप को जवाब देता हुआ। Now that the bleeding was stopped for the moment, he stood up and dusted the sand from his hand. अब उस सोल्जर की, सोल्जर था, वार सोल्जर था, जो रक्त था वो बहाव उसका जम गया था, अब रक्त नहीं बह रहा था, तो डॉक्टर सदाव खड़े हो गए और अपने हाथों से रेत को झटका, मतलब डस्टिंग की, साफ किया। Yes, undoubtedly that would be best, Hana said steadily. हना ने धीरे से कहा, हाँ ये सही होगा, इसको इसके हाल पे छोड़ दिया जाए, इसमें कोई शंका नहीं है। अनडाउटेडली निस्संदेह यही बेस्ट है। But she continued to stare down at the motionless man. परंतु उस स्थिर आदमी जो मोशनलेस पड़ा है उसकी तरफ देखे जा रही है वो। If we sheltered a white man in our house, we should be arrested. Shelter दें, शरण दें, तो पुलिस हमें अरेस्ट कर लेगी, राइट? और अगर हम इसको यहीं छोड़ दें तो ये मारा जाएगा, मर जाएगा। He would certainly die. If we turn him over as a prisoner, इसको एक कैदी मान के यहीं छोड़ दिया जाए तो ये मर जाएगा। दोनों हालत में मुश्किल हो जाएगी हमें, वो सोचने लगे। और इसके साथ ही ये वीडियो लेक्चर यहीं समाप्त हो जाता है। नए वीडियो लेक्चर लेके मैं, नए लेसन का वीडियो लेक्चर लेके मैं।